सभी बच्चों के मैथ के पेपर में 70 में से 70 मार्क्स आएंगे, क्योंकि आपके ज़िले का जो पेपर है वो मिल चुका है। नमस्कार प्यारे बच्चों, स्वागत आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। अगर आप कक्षा 10 के विद्यार्थी हैं तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको गणित का एक ऐसा पेपर बताने वाला हूं जो आपके इस बार हाफ ईयरली एग्जाम अर्धवार्षिक परीक्षा सत्र 2023-24 में आने वाला है। तो वीडियो को लास्ट तक देखना है, वीडियो को कहीं पर भी आपको स्किप नहीं करना है। अगर आपने एग्जाम से पहले मैथ का ये पेपर आपने अच्छे से तैयार कर लिया तो मैथ के पेपर में हाफ ईयरली एग्जाम अर्धवार्षिक परीक्षा 2023-24 में आप गणित के पेपर में, मैथ के पेपर में पूरे 70 में से 70 मार्क्स हैं वो आराम से ला सकते हैं। तो वीडियो को आपको लास्ट तक देखना है और वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी बच्चों से मेरी एक रिक्वेस्ट है, यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए। तो प्यारे बच्चों, सबसे पहले आपको यहाँ पर समय दिया गया है, तो पेपर में इस बार आपको तीन घंटे पंद्रह मिनट का टाइम मिलेगा और पेपर है वो आपके सत्तर मार्क्स का आएगा। और यहाँ पर पेपर को पढ़ने से पहले जो निर्देश आपको दिए गए हैं, इन निर्देश को आपको ज़रूर फॉलो करना है। तो पूरा पेपर है वो उत्तर सहित मैं आपको इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा, तो वीडियो को आपको लास्ट तक देखना है। तो आप देख सकते हैं विषय है आपके गणित और कक्षा 10 का ये पेपर है, आपके ज़िले का पेपर है और समय आप देख सकते हैं तीन घंटे पंद्रह मिनट और पूर्णांक है आपके सत्तर। और पेपर को पढ़ने से पहले यहाँ पर निर्देश दिए गए हैं, इन निर्देश को आपको ज़रूर फॉलो करना है। तो प्यारे बच्चों, सबसे पहले आपको पेपर में भाग ए दिया गया है, खंड ए दिया गया है और इसमें पहला प्रश्न आपको दिया गया है कि यदि द्विघात समीकरण x square minus k x plus नौ बराबर जीरो के मूल है वो समान है तो आपको k का मान है वो ज्ञात करना है। दूसरा प्रश्न है कि दो संख्याओं का गुणनफल आठ हज़ार चार सौ साठ है और लघुत्तम समापवर्तक यानी एलसीएम तीन सौ साठ है, तो महत्तम समापवर्तक है वो आपको ज्ञात करना है। तो यहाँ तीन सौ साठ से इस नंबर को हमें क्या करना है, डिवाइड करना है, तो जो आंसर आएगा वो आपका एचसीएफ होगा। और तीसरा प्रश्न है कि मान ज्ञात कीजिए नौ sec square A minus नौ टेन स्क्वायर ए, तो इसका मान कितना होगा, नौ होगा। और क्वेश्चन नंबर चार है कि कोस अड़तीस कोस बावन माइनस साइन अड़तीस साइन बावन का मान है वो आपको ज्ञात करना है। क्वेश्चन नंबर पाँच है आपके कि एक बिंदु क्यू से एक वृत्त पर स्पर्श रेखा की लंबाई है चौबीस सेमी तथा क्यू की केंद्र से दूरी कितनी है पच्चीस सेमी, तो वृत्त की जो त्रिज्या है वो हमें ज्ञात करनी है। और क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि एक पासे को फेंकने पर विषम अंक आने की प्रायिकता है वो आपको ज्ञात करनी है। सात है प्यारे बच्चों आपके कि बिंदुओं चार सात और आठ नौ के मध्य की जो दूरी है वो ज्ञात करनी है। यानी आपको दो बिंदु दे रखे हैं चार सात और आठ नौ, इनके बीच की जो डिस्टेंस है दूरी है वो आपको ज्ञात करनी है।
और क्वेश्चन नंबर आठ है आपके कि एक द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए जिसके शून्य के दो अंडरूट दो तथा माइनस का दो अंडरूट दो दे रखा है, यानी आपको द्विघात बहुपद है वो ज्ञात करना है। उसके बाद में भाग ब है आपके सेक्शन बी है और सेक्शन बी के अंदर क्वेश्चन नंबर नौ है आपके कि किसी समांतर श्रेणी का पहला पद है सात और सार्वंतर है आपके माइनस तीन, तो नौवा पद है वो आपको ज्ञात करना है, यानी नौवा पद आपके नौवा पद ज्ञात कीजिए। और क्वेश्चन नंबर दस है आपके कि इक्यावन से एक सौ दस तक की प्राकृत संख्याओं का जो योग है वो आपको ज्ञात करना है कि इक्यावन से लेकर 110 तक की जो प्राकृत संख्याएं हैं, जो नेचुरल नंबर हैं, उनका योग है, उनका सम है, वो आपको ज्ञात करना है। और क्वेश्चन नंबर 11 है आपके कि द्विघात समीकरण x square minus x minus एक सौ दस बराबर जीरो के मूल है, जो रूट है वो ज्ञात करने हैं। और क्वेश्चन नंबर 12 है आपके कि यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का कथन लिखिए। यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का जो कथन है, जो थ्योरी है, वो आपको लिखनी है। और क्वेश्चन नंबर 13 है कि वाई अक्ष पर स्थित वह बिंदु ज्ञात कीजिए जो बिंदुओं माइनस का पाँच और माइनस का दो और तीन और दो के ऐसे समान दूरी पर स्थित है। और क्वेश्चन नंबर चौदह है कि छः सेमी लंबाई का रेखाखंड खींचिए और इसे दो अनुपात एक के अनुपात में विभाजित कीजिए। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि दो sine pi upon six into cos pi upon three, इसका आपको मान ज्ञात करना है, यानी पाई की जगह आपको 180 डिग्री रखना है। उसके बाद इसकी जो वैल्यू आएगी वो आपको फाइंड करनी है। और क्वेश्चन नंबर सोलह है आपके कि पाँच सात नौ अक्ष का समांतर माध्य है वो नौ दे रखा है, तो आपको अक्ष का मान है वो फाइंड करना है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है आपके कि छह सेमी त्रिज्या वाले एक वृत्त के एक त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, यानी छह सेमी त्रिज्या वाला एक वृत्त है और उस वृत्त के एक त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल ज्ञात करना है आपको, एरिया ऑफ सेक्टर ज्ञात करना है जिसका एंगल है, जिसका कोण है वो 60 डिग्री दे रखा है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 18 है आपके कि त्रिज्या 12 सेमी वाले वृत्त की कोई जीवा केंद्र पर 120 डिग्री का कोण आंतरित करती है, बनाती है, तो संगत वृत्तखंड का क्षेत्रफल है वो ज्ञात कीजिए कि त्रिज्या 12 सेमी वाले वृत्त की कोई जीवा है वो केंद्र पर 120 डिग्री का कोण बनाती है, तो आपको संगत वृत्तखंड का जो क्षेत्रफल है वो आपको ज्ञात करना है। उसके बाद में भाग स है, सेक्शन स है, सेक्शन सी है, इसमें क्वेश्चन नंबर उन्नीस है कि एक थैले में तीन लाल और पांच काली गेंदें हैं, इस थैले में से एक गेंद यादृच्छिक निकाली जाती है, इसकी प्रायिकता क्या है कि निकाली गई गेंद लाल हो और लाल नहीं हो, तो इन दोनों की जो प्रायिकता है वो आपको ज्ञात करनी है।
तो प्यारे बच्चों ये पूरा पेपर आपको अच्छे से याद करना है। उसके बाद में देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर 22 है, निम्न बारंबारता बटन का माध्य कल्पित माध्य की सहायता से ज्ञात कीजिए, यानी इसका आपको कल्पित माध्य ज्ञात करना है, एज्यूम्ड मीन ज्ञात करना है। और क्वेश्चन नंबर 23 है आपके कि किन्हीं दो को सिद्ध कीजिए। यहाँ पर आपको तीन क्वेश्चन दे रखे हैं, इनमें आपको केवल दो क्वेश्चन करने हैं, तो कोई भी इनमें से आप दो क्वेश्चन है वो कर सकते हैं। और क्वेश्चन नंबर 24 आपको दिया गया है यहाँ पर कि एक समतल जमीन पर खड़ी मीनार की छाया उस स्थिति में 40 मीटर अधिक लंबी हो जाती है, जबकि सूर्य का उनचास कोण 60 डिग्री से घटकर 30 डिग्री हो जाता है और मीनार की जो ऊंचाई है वो हाइट है वो आपको ज्ञात करनी है। क्वेश्चन नंबर 25 है कि सिद्ध कीजिए कि बाह्य बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाओं की लंबाइयां हैं वो आपस में क्या होती हैं, बराबर होती हैं, समान होती हैं। इसको आपको प्रूफ करना है, सिद्ध करना है। और क्वेश्चन नंबर 26 है आपके कि आकृति में, यानी यहाँ पर जो आकृति दी गई है इसमें कोण ACB है वो 90 डिग्री है और CD परपेंडिकुलर AB यानी CD लंब है AB भुजा पर, और आपको सिद्ध करना है, प्रूफ करना है कि BC स्क्वायर बट्टा AC स्क्वायर बराबर BD बट्टा AD, ये आपको सिद्ध करना है। और उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 27 है आपके कि निम्न निम्न रैखिक समीकरण युग्म को आलेख विधि से हल कीजिए, ग्राफ विधि से हल कीजिए कि दो एक्स प्लस दो वाई बराबर सोलह और दो एक्स बराबर वाई प्लस सात। और अथवा में क्वेश्चन दे रखा है कि तीन एक्स बराबर नौ नौ प्लस दो वाई और तीन एक्स माइनस तीन वाई बराबर सिक्स। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 28 है आपके कि पानी से भरी हुई एक अर्ध गोलाकार टंकी को एक पाइप द्वारा तीन सही तीन बट्टा चार लीटर प्रति सेकंड की दर से खाली किया जाता है। यदि टंकी का यदि टंकी का व्यास है तीन मीटर तो वह कितने समय में आधी खाली हो जाएगी। और अथवा में क्वेश्चन है आपके, अथवा में क्वेश्चन दिया गया है कि भुजा भुजा सात सेमी वाले एक घनाकार ब्लॉक के ऊपर एक अर्धगोला रखा हुआ है, अर्धगोले का अधिकतम व्यास क्या हो सकता है। इस प्रकार बने ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल है वो ज्ञात करना है। और उसके बाद में क्वेश्चन नंबर उनतीस है आपके कि निम्नलिखित आंकड़ों का बहुलक ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर जो टेबल आपको दी गई है, जो डाटा आपको दिया गया है, इसका आपको मोड ज्ञात करना है, इसका आपको बहुलक ज्ञात करना है। और अगर आपको बहुलक नहीं आ रहा है तो ये वाला क्वेश्चन कर सकते हैं। बाकी बहुलक है वो इजी है इससे। यदि नीचे दिए गए बटन का माध्यिक है, मीडियन है, वो आपको 28.5 दे रखा है, आपको एक्स और वाई का मान है वो फाइंड करना है। तो यहाँ पर वर्ग अंतराल दिया गया है, यहाँ पर बारंबारता दी गई है। वर्ग अंतराल है आपके जीरो से दस, दस से बीस, और 20 से 30 और 30 से 40, 40 से 50, 50 से 60 और बारंबारता है 5 एक्स 20 15 वाई और 5। तो यहाँ पर जो अज्ञात मान है एक्स और वाई, इनके आपको मान ज्ञात करने हैं। तो मेरे बच्चों पूरा पेपर है ये आप देख सकते हैं, इस वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया है। तो वीडियो को आपने अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करना है और चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दीजिए।